हम सभी को ये पता है कि अगर बैंक की गलती के वज़े से किसी गलत अकाउंट में पैसे ट्रांसफर हो गए तो ये 100% बैंक की responsibility है कि वो हमें हमारे पैसे reverse करवा है जिसके बारे में मैंने आपको मेरे previous वीडियो में बताया भी है लेकिन कभी आपने सोचा है दोस्तो जिसे हमें पैसे बेजने हैं उसकी जगा किसी और को हमारी गलती के वज़े से पैसे ट्रांसफर हो गए तो उसके reversal का exact process क्या होता है Basically हम इन transaction mistakes को चार पार्ट में divide कर सकते हैं 1. Wrong credit यानि कि जिसे पैसे बेजने थे उसकी जगा किसी और को पैसे भेज दिये 2. Access credit यानि कि जितने पैसे बेजने थे उससे ज्यादा पैसे transfer हो गए 3. Erroneous credit यानि कि पैसे भेजने ही नहीं थे लेकिन गलती से भेज दिये फोर्थ मल्टिपल क्रेडिट एक बार पैसे भीजने थे बड़ दो या दो से ज्यादा बार सेम अमांट ट्रांसफर हो गए सेम पार्टी को अब ये चारो ट्रांजक्शन मिस्टेक आपसे हो सकते हैं मोबाइल बैंकिंग नेट बैंकिंग या यूपी आप को यूज करके या अपने बैंक में जाकर ट्रांसफर फॉर्म रॉंग ली फिल करने के वज़े से हुआ हो तो आईए हम इन चारो ट्रांजक्शन मिस्टेक्स को एक सिनारियो में समझते हैं और फाइंड आउट करते हैं कि ऐसे ट्रांजक्शन मिस्टेक्स अगर आपके मोबाइल बैंकिंग नेट बैंकिंग फिजिकल बैंक ट्रांसफर फॉर्म से हुए हो तो अपने फंड को बैंक से रिवर्स केसे करवाएं यहां मैं यूपी आई से हुए रॉंग ट्रांजक्शन का रिवर्सल प्रोजस वी से पैसे शाम को भेज दिये और राजो और शाम दोनों के अकाउंट अब हो सकता है यह ऐसा गलत ट्रांसफर अपने मोबाइल बैंकिंग नेट बैंकिंग या बैंक में जाकर फिजिकल बैंक ट्रांसफर फॉर्म की थ्रू किया हो तो इस केस में फंड को रिवर्स करने के ल प्रॉपलम को प्रॉपरली डिस्क्राइब करने के साथ उस कंब्लेंट में अकाउंट नबर, ट्रांसफर अमाउंट, डीट ओफ ट्रांसएक्शन, मोडımız बैंकिंग, याने सामने वाले bank का याने की SBI का IFAC code जिस account में fund जाना था याने के राजु का account और जिस account में गलती से चला गया याने के शाम का account number ज़रूर mention करें जैसे ही आपकी complaint आपके bank याने के HDFC को मिलेगी HDFC bank आपके बिहाफ पर अपने backend department को इस wrong transfer के बारे में email करेगी और फिर वो backend department सामने वाली bank याने के SBI को same mail forward करेगी और ये बताएगी कि हमारे एक account holder ने आपके bank के एक account holder याने के राजु को पैसे भेजने के बजाए आपके ही bank के किसी और account holder याने के शाम को गलती से fund transfer कर दिया है और फिर SBI immediately अपने concern branch को same mail करेगी जहां राजु और शाम का account है और उस concern branch को order देगी कि वो immediately शाम के account में 10,000 रुपे fund block करे और reversal का process start करे यहां fund blocking को basically banking terms में lien marking कहा जाता है एक बार अगर किसी bank ने अपने account holder के account में particular amount का lien mark कर दिया तो वो account holder बिना bank के permission के उस particular amount को ना तो withdraw कर सकता है और ना ही transfer कर सकता है खेर हम हमारे scenario में वापस आते हैं जहां अब SBA ने अब शाम के account को 10,000 से lien mark के आने के block कर दिया है अब यहां पर commonly दो scenario निकल कर आते हैं या तो शाम के account में वो 10,000 अभी भी पड़े हुए है जो आपने HDFC bank से राजु के बजा शाम को भेज दिये थे सेकेंड या तो जैसे ही शाम के account में 10,000 आये उसने वो पैसे निकाल लिए फर्स scenario में SBA bank शाम से permission लेकर उसके account से 10,000 debit कराके वापस आपके account में credit कर सकती है या तो SBA bank correct beneficiary याने की राजु के account में credit कर देगी सेकेंड सिनारियो में शाम ने तो पैसे निकाल लिए है तो SBA bank recovery process initiate करके आपके पैसे return दिलवाएगी ये SBA के responsibility बनती है तो ये था complete process wrong credit के case में similarly axis credit, erroneous credit, multiple credit के case में भी वीडियो में बताए same procedure को follow करके आप आपके fund को reverse करा सकते हैं बस आपको आपकी complaint आपके bank तक पहुचानी है और regular follow up से आप आपके fund को reverse करवा सकते हैं अब हम बात कर लेते हैं reversal process उस case में जहां आपने आपके UPI app जैसे की google पे, phone पे, etc. से wrong credit, axis credit, erroneous credit या multiple credit किया हो NPCI के rule के हिसाब से UPI के case में सबसे पहले आप आपके UPI app के अंदर ही complaint lodge करें वहाँ आपको complaint lodge करने का option होता है अगर problem फिर भी solve ना हो तो आप जिस bank का UPI app use कर रहे हैं आप वहाँ complaint करें अगर फिर भी आपकी complaint resolve नहीं हुई तो आप bank में complaint कर सकते हैं जहां आपका account है अगर आपकी bank भी complaint resolve नहीं कर पाई तो आप NPCI के portal पर जाकर UPI dispute redressal mechanism में complaint कर सकते हैं और अगर UPI dispute redressal mechanism की through भी आपकी complaint resolve नहीं हुई तो आप finally RBI banking ombudsman में आपकी complaint online lodge कर सकते हैं जिसका वीडियो मैंने अल्रेडी बनाया है। अब हम कुछ important suggestion इस topic से related discuss कर लेते हैं। First, मान लो कि जिस account में गलती से आपका fund चला गया है, अगर उसने पैसे निकाल लिये और वो अब पैसे देने से मना कर रहा है, तो उस case में आप legal action ले सकते हैं। Second, आप reversal के process को थोड़ा fast करने के लिए अपने bank से directly सामने वाली bank की branch को भी email करवा सकते हैं। अगर आपके पास सामने वाली bank branch का email ID है, जहां fund गलती से चला गया है, तो reversal का process थोड़ा जल्दी हो सकता है। कभी भी बड़े amount को transfer करने से पहले, sample amount जैसे की 1 रूपी या 10 रूपी बेच के सामने वाले party से credit confirmation ले ले। इससे आपका fund किसी गलत account में जाने के chances कम हो जाएंगे। So इसी के साथ मैं अपना वीडियो यही खतम करती हूँ, I hope आपको वीडियो पसंद आया हो, कुछ doubt या suggestions है, तो आप नीचे comment box में जरूर बताएं, thank you.